हमारे characters wedding के लिए आये हुए थे और वही पर वो time loop में फ़स जाते हैं इन दोनों को एक दूसरे के लिए feelings आई पर दोनों के कुछ secrets थे और इसी वज़े से जल से यहाँ से निकलना चाहते हैं cancer problems के पाउच होते हैं अपनी जिंदगी continue कर पाएंगे यह हम आज के हमारे movie Palm Springs ए 2020 की एक sci-fi fantasy hollywood movie में देखेंगे अगर आपको यह वीडियो चलगता है तो प्लीज से like और comment ज़रू करतीजेगा अब बिना घिसदरी के explanation स्टार्ट करते हैं movie स्टार्ट होते हैं और हमें एक छोटा सा earthquake आता देख सकते हैं हमारा main character Niles अपने नीन से उठता है आज हो यहाँ बर अपनी girlfriend के साथ एक wedding में आया हुआ था यह दोनों फिर intimate हो जाते हैं पर Misty को उसमें कुछ भी interest नहीं था Misty के भी हमेशा की बगबग सुनकर Niles को मर जाना अच्छा रगता है इसके बाद वो स्विंग पूल के पास hangout करता है वहाँ बर भी उसका एक friend है वेडिंग अच्छे सुई और Misty ने speech दी पर उसकी speech जड़र random थी तो इस वज़े से कोई भी applause नहीं करता इसके बाद Niles फिर जबरदस्ती उससे mic ले लेता है प्रैड का नाम था टाला और लोगों को बहुत help करती थी इस सब के बार में वो बात करता है उसने कहा कि तुम दोनों वर्ल में अकेले थे पर अब तुम्हारी शादी हुई तो फिर से एक दूसरी को तुमने ढून लिया है ये सारी speech टाला की sister जिसका नाम है सारा जो हमारी और एक में क्यारेक्टर है ये सुन रही थी वेटिंग पार्टी स्टार्ट होती है और एक आदम उसके साथ डांस करना चाता था पर उसे थोड़ा सा भी भाव नहीं देती है मायल्स अपने ही धुन में था सारा नों से मना किया पर बात में वही आकर उसे बात करने लग जाती है उसे ने पुछा कि तुमने जो speech दी थी क्या तुम इस पर actual में believe कर दे हो नैस ने कहा कि वो सिर्फ कहने के लिए था उसे सारा का send अच्छा लगता है क्योंकि उसकी ex-girlfriend भी वही पहनती थी उसे directly पूछ लेता है क्या हम दोनों अकेले में कही पर जा सकते है सारा ने पूछा कि क्या तुमारी girlfriend को इसे कोई भी problem नहीं होगा सारा ने कहा कि मेरी family भी मुझे hate करती है उन्हें लगता है कि मैं सब कुछ बर्बात कर दूँगी वैसे भी वो बहुत जादा drink करती है और अपनी life को जादा seriously लेती ने तो उसे बाद उतनी जादा गलत लगती ने मिस्टी की आवाजे सुनकर ये दुनों भी desert में आगे और intimate होने लगे अचानक से नायल्स को कोई arrow मार देता है वो डर कर भागने लगया सारा बहुत जादा disturb होगी उसे समझ में जाता कि यहाँ पर चल कह रहा है नायल्स फिर भागते भागते एक cave तक गया अगली सुबा जब वो उठा तो अगला दिन नहीं था फिर से पूरा डे रिपीट हो रहा था जिस तरह के से मिस्टी ने उसे कल उठाय था आज भी वो उसी तरह के से उठाती है फिर से आज भी wedding day था जैसे गल सब कुछ हो आथा वैसे आज भी हो रहा था नाइल्स के साथ ये चीज बहुत टाइम से चल रही है उसे याद भी नहीं कि फर्स टाइम में कब हुआ था जैसे कि हमें पता है कि वो पूल के पास आकर हैंग आउट करता है तब सारा उस पर आकर बहुत चिला दिया और सारा के बस पिक्टि उसे कल रात हुआ क्या था ये बात हमें पता चले कि जैसे नाइल्स उस केव में गया तो सारा भी उसके पीछे बीचे आके नाइल्स उसे जाने के लिए गयाता है पर सारा मानती ने उसके पीछे पीछे वो भी उस केव में चली गया आज जब वो उठी तुसने रियलाइस किया कि ये डिर रिपीट हो रहा है पहले तो ये सब वो बिलीव नहीं कर पाती अपने पैरन्स को सब कुछ बताने की कोशिश करती है पर उन्हें लगता है कि ये ड्रंक है बाहर फिर उसने नाइल्स को देखा उस पर वो जो जो से चिलाने लगके टाला ये सब देखकर उसे समझाने के लिए आ रही थी पर वो ही नीचे पटक के उसके दाट तुचाते है वेडिंडे पर ये सब वोना एक बहुत बढ़ा ट्रबल था सब लोग बहुत डरे हुए थे फादर ने कहा कि हम रेंडिस के पास चलते हैं सब कुछ ठीक हो जाएगा सब देखकर सारा जरा शान्त हुए और फिर वो नाइल्स के पास आई माइल्स कहता है कि मैंने तुमें पताया था कि मेरे पास मता ना उससे सारी सिचुईशन समझा देता है कि हमेशा है एक ही दिन चलता रहता है कल फिर से एक नया डे होगा और टाला को कुछ भी हुआ नहीं होगा सारा ने कहा कि मुझे सिचुईशन से निकलना है उसे उस केव के बारे में पूछ दिया है उसे ढूणने के लिए निकली पर उसे वो कही भी नहीं मिल दी नायल से पूछा कि वो खाहा पर है नायल कहता कि तुम्हें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा वो एक रॉक पर जड़ गया और प्रिटेंट करता है कि उसके पास बहुत सारी पावर्स है फिर छोटा सा एक अर्थवेकार उसके बाद वो केव खुल गई हर रोज उसी टाइम पर वो केव खुलती थी वहाँ पर जाने लगके पर नायल से ने कहा कि अगर तुम वहाँ पर अंदर जाती हो तो फिर से डे रिसेट हो जाएगा सारा वैसे भी इस दिन से तंग आ गई थी तो अंदर वो चली जाती है फिर से उठी तो दिन रिसेट हो चुका था वो इस सबसे दूर जाना चाती थी तो ड्राइव कर कर फिर से अपने घर वापस चली जाती है गर पर सारा के बारेंस बात कर रहे थे क्यों ऐसा करती क्यों हुए नायस ने कहा कि वो डर रही है कि लोग उसे जच करेंगे ये वेडिंग ये सब इंटिमेसी ये सारी चीज़े उसे अच्छे नहीं लगती सारा ने ट्राय किया कि जब तक ही दिन खतम नहीं हो जाता तब तक वो सोये कि नहीं फाइनल उसे थोड़ी सी नीन आही गई और हमें सिर्फ एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि अब कोई भी चीज मैटर नहीं करती है जो हमारी सिचुएशन है इसे हमें खुश रहना पड़ेगा सारा ने बुचा कि अगर हमने सुसाइड कर ली तो फिर क्या होगा नायस कहता है कि मैं इस फेस से गुजर चुकाओ मैंने ब कि यह सब काम नहीं करता मैं एक बार बॉर्डर क्रॉस करकर भी चला गया था फिर भी मैं नेक्स डेई यही पर उठाओ सारा को याद आ है कि नायस को कोई हंड कर रहा था उसने पुछा कि यह सब क्या था नायस कहता है कि उसका नाम रॉय है वो भी टाला की वेडिक में आय हुआ था उन दोनों के इंट्रेस्स सेम थे तो इक दूसरे से वह बात है करने लग गए टाला और एप को खुछ देखकर रॉय ने कहा कि मैरेज एक बहुत ही घटिया चीज है इसमें आप सिर्फ फस्ते जाते हो और नीचे बहुत ही ज़्यादा डाकने सोता है रॉय को इन खतम ही नहीं होना चाहिए नायल्स ने फिर उसे केव दिखाए कहा कि तुम्हारे सारे क्वेशन के आंसर इसी में उसी वज़े से रॉय भी इस टाइम लूप में फर्स गया था रॉय को जब इस सब सिच्वेशन के बारों में पता चला तो उसे अच्छी तरीके से उसने डिसाइड कर लिया था कि नायल्स को पनिश करेगा हर कुछ दिनों में आकर उसे हंड करता था सारा ने कहा कि यह सब बहुत गलत है तुम्हें उसे बात करने ही चाहिए तुम हमेशा उसे भाग नहीं सकते नायल्स उस बात को उतने जादा सेरियसली लेता नहीं वह य लोगों के साथ तुम इंटिमेट हुए नायल्स ने कहा कि किसी को मनाने के लिए बहुत जादा एफर्स लगते अब इतने दिन वह यहाँ पर फसा हुआ है तो जादा एफर्स करना उसे अच्छा नहीं लगता सारा ने पूछा कि क्या हम दोनों इंटिमेट हुए नायस ने अगर वह अपनी लाइफ में उसने कुछ गलत किया और उसी वजह से वह इस टाइम लूप में फच चुकिया अगर वह अपनी लाइफ में कुछ सही कर दिया तो इससे निकल सकती है यह रेयलाइस करने के बाद वह वेडिंग में वापस आया डाला की जब शादी हुई तो उसे वह कुछ बता देती है यह सुनकर टाला ने अपनी शादी तोड़ दिया नायस ने उसे इसके बारे में पूछा पर उसे कुछ भी बता दिने वह बहुत खुछ थी कि कल वह यहाँ पर नहीं रहेगी पर अगली दिन फिर से उसी दिन में उट जाती है उसने नायल से आ जाकर उनने प्रैक्टिस की गाड़ी चलाते चलाते एंजॉय किया प्लेन भी उडाने की कुशिश की पर अचाहर से प्लेन नीचे किर जाता है अगली दिन फिर से सब कुछ रिसेट हो गया जो भी चीज़ी ने ट्राय करनी थी इस सब कुछ वो ट्राय करकर देखते है मिस् रिलेशन्शिप में थी अपने पाटनर के साथ एक नई सीटी में भी चली गई थी उसे हमेशा से पता था कि यह वरक आउट नहीं करेगा और उसका ब्रेक अप हो गया वह गया थी कि रिलेशन्शिप में कोई बी डिसीजन लेने से पहले आदमी के अच्छी पूरी सारी च चुट गया है यह दोनों टेंड में सो है तो सारा ने कहा कि हम दोनों को इंटिमेट हो जाना चाहिए नाइज विसके लिए मान जाता है अगली दिन सारा जब रूम में उठी तो एप की रूम में एप जिसके साथ सारा की सिस्टर टाला शादी कर रही है हर रोज वो उसी र करते हैं अगर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है तो कल रात भी मिनिंग लेसी थी उसने कहा कि मैं हमेशा के लिए यहाँ पर नहीं रह सकती है वो नोटिस करती है कि बहुत टाइम से उसका कोई पीछा कर रहा है नायस ने कहा क्यों रॉय होगा हमें जल्दी से यहाँ से चले जा और इन दोनों को आरेस्ट कर लेता है नायस ने बुझा कि तुम्हारे साथ यह सब चल क्या रहा है यह सब मिनिंग्लेस है पर फिर भी हम जो भी करते हैं इसका हम पर एफेक्ट होता है अगर हमें चोड़ लगती है तो उसका पें रियल है सारा ने कहा कि अगर मैं कुछ भी नहीं करते हैं तो हमेशा तुम रॉय से डरते रहते हैं नायस को फिर भी एक गलत लगता था और उन दोनों में जगड़ा हो गया सारा ने कहा कि अगर उस रात मुझे पता होता कि तुम किस तरह के क्या आदमी हो तो मैं तुम्हारे पास भी नहीं आती नायस कहता है कि हम ब नायस गुसे में कहता है कि वो अपने खुद की लाइफ को सिरियसली नहीं लेती एक रात वो ड्रंग होकर एप के फ्रेंड्स के साथ था पीलो पर उसने सारा का सेंड नोटीस किया इसके बारे में इंफॉर्मेशन निकालने के बाद उसे पता चलता है सारा और एप के लग और कहता है कि वो सारा से बहुत प्यार करता है वो बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो जाता है और डारली रॉय के घर पर आ गया उसने कहा कि मुझे टॉर्चर करो मुझे मार डालो तुम कुछ भी कर सकते हो रहे हो उसके बहुत यह अच्छी फैमिली थी नायस को बेटी मेरे एक पेंडिंग भी बनाने वाली है जब उस लड़की ने मुझे कार से ठोक दिया था तो आज से उम्हें मैं सो नहीं पाया और उस वज़े से डे रिसेट नहीं हो रहा था मैंने फिर रेलाइस क्या कि मैं कितना लगी हूँ कि मेरे पास एक फैमिली है लाइफ म में सारा के परस्पेक्टिव से चीज़ें पता चल दिया जब फिर से एप के रूम में उठी उसने कहा कि हमने जो किया और बहुत ही जादा गलत था अब में मेरी लाइफ को अच्छी तरीके से कंट्रोल करूंगी एपी सुनकर रोने लगता है उसे बहुत पश्ता हुआ थ इस सिच्वेशन से बाहर निकलने के लिए सारा ने कॉंडम फीजिक्स का स्टडी किया बहुत साय प्रोफेसर से उसने बात कि एक दिन वो खुद नाइल्स के पास वापस आ जाती है नाइल्स ने उसे जो भी कहा था इस सब के लिए उसे सौरी कहता है सारा ने कहा कि वो सब किया हुआ था यह सब सुनका नाइल्स कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ सारा ने कहा कि तुम तो मुझे पूरी तरी के से जानते भी नहीं है हम यहाँ पर हमेशा के लिए रह सकते हैं और हमें किसी भी चीज़ की वरी करने की भी जरुत नहीं पड़ेगी सारा की पाती सोती थी वो मेरी चोटी सिस्टर है पर फिर भी बड़ी सिस्टर की तरह है उसने मेरा ख्याल रखाया उसने एब से गा कि टाला को अब कभी भी हर्ट मत करना नाइल्स साइड होकर बार में बेटा था वो सब को सैड जीजे बार टेंडर को बताने लग गया वहाँ की एक लेड़ी उसे कहती है कि जरा आसपास देखो तुम जीज भी चीज को ढूंड रहे हो वो तुम्हें यहाँ पर नहीं मिलने वाली यह सुनकर वो रियलाइस करता है कि वो कही पर भी रहे हो सारा के साथ ही रहना चाहता है जबरदस तो उसने बार टेंडर से फाइट ले उसके ओचावी निकाल लेता है जल्दे उसे हो सारा के पास पोच गया वो कहता है कि मैं कभी भी अकेला जी नहीं सकता था तुम जब मेरी लाइफ में आई तो सब कुछ चीज़े ठीक होने लग गई हम दोने एक दूसरे को पूरी तरीके से जानते तुमारी अच्छी और पूरी चीज़े इन दोनों के बारे मुझे पता है सब को जाने के बाद भी में तुमारी साथ ही रहना जाता हूं सारा ने कहा कि हम टाइम के साथ एक दूसरे से तंग आ जाएंगे नैस ने कहा कि अब भी हम एक दूसरे से तंग आ गये तो क्यों ना एक साथ पूरी जरा fun हो जाएगी उसे accept कर लेती है उसके बाद वो bomb के साथ उस cave में गे लास्ट टाइम एक दूसरे को kiss करते अगली दिन हम देखते है कि वही वेडिंग के जगा पर एक खाली house में हो hangout करे थे सारा ने पुझा कि अब हम क्या करेंगे नैस ने कहा कि मेरे dog को मुझे pick up करना प चुका था पर फिर भी बिना किसी वरी के एक दूसरे के साथ enjoy कर रहे थे इसी के साथ मुवी एंड हो जाती है अगर आपको explanation चलागा तो प्लीज से like और comment जरू कर दीजेगा बहुत सारे movies लेकर आता रहता हूं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोट के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया